असलाम व्लेकूम आज मैं बना रहे हूं बटर पॉपक्रॉन तो यह पॉपकॉन के जो दाने होते हैं मखी के जो दाने वह लिए हैं मैंने आधा कोटोरी लिया है मैंने और यह मैंने एक चोटा सा टुकडा बटर का लिया है लगबख 50 ग्राम है यह तो हम इने बनाना करेंगे तो पोप न बनाने के लिए मैंने अपने ग्यास पर अपना कूकर रख दिया है ग्यास का फलेम मैंने मीडियम कर दिया है और यह मैं बटर में नमक होता है पर आप अगर और नमक डाना चाहते हो थोड़ा सा डाल सकते हो चाहे तो आप इसे ऑल में भी न लुसर्ट टेल ऑफ एजिस भूह ज़्म तो हमारा सारा बटर अच्छे से पिंखल गया है अब हम अपने कूकर पे डखकन लगा देंगे ऐसे करके मैंने अपने कूकर की जो रबड है वो निकाल दी है और स्वीटी भी निकाल देंगे हम बस दो मिनिट के लिए देखिए इसकी आवाज आने लगी है तो हमारे कुकर से आवाज आ रही है जब तक हमारे कुकर से आवाज आएगी तब तक हम इसे नहीं खोलेंगे जब इसकी आवाज बंद हो जाएगी जब हम अपने कुकर को खोलेंगे और देखेंगे अपने पोक कोन को तो हमारे कुकर से आवाजानी बंद हो गई है देख लेंगे हम इने ये देखिए हमारे बटर वाले पॉपकॉन बनके तयार हो गए है तो ये देखिए मैंने इने अपने पलेट में निकाल लिया है स्रफ दुस रुपया में इतने सारे पॉपकॉन बनाईए आप भी बटर पॉपकॉन ये एजीली मार्क इट में मिल जाते हैं जो मकी के दाने होते हैं तो आपको कैसे लगी मेरे रेसीपी आप मुझे जरूर बत लोगे जरूभ विजया जरू धु naturaleए स्रविजर अपने जरू लोगी बती के ज्ताच के दो पिसमेर